नमस्कार दोस्तों, मैं हूं BHAWNA. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Passionate Biology में। आज हम बात करेंगे pest of stored grain की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पेस्ट है rice weevil. इसका साइंटिफिक नेम है सीटोफिलस ओराइजी, ऑर्डर है कोलियोप्टेरा, फैमिली है कुरकुलिनिडी, होस्ट है rice, wheat and millets like maize, jowar, barley and bajra. इसके एडल्ट और लार्वा मीन्स ग्रब दोनों ही ग्रेन्स पर फीड करते हैं और केवल ग्रेन्स की स्किन ही बची रह जाती है। इसमें होलोमेटाबोलस मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। इसे कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस भी कहते हैं। इसकी लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें एडल्ट फीमेल अपने पावरफुल जॉ से ग्रेन्स में एक कैविटी बनाती है और उसमें एग्स देती है। जनरली फीमेल एक ग्रेन में एक ही एग देती है, लेकिन कभी-कभी एक ग्रेन में दो से तीन एग्स भी देती है और अपनी पूरी लाइफ साइकिल में एक फीमेल ढाई सौ से चार सौ एग्स देती है। इसके एग्स ओवल शेप के और वाइट कलर के होते हैं, जिससे इंक्यूबेट होकर के चार से नौ दिन में लार्वा निकलते हैं। ये लार्वा विदाउट लेग्स होते हैं और ब्राउन कलर का हेड होता है और बाइटिंग और च्यूइंग टाइप का माउथ पार्ट होता है। फुली ग्रोन लार्वा यानी ग्रब येलोइश वाइट कलर का 0.3 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। इसमें थ्री लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। लार्वल पीरियड उन्नीस से पैंतीस दिन का होता है। अब इसमें प्यूपेशन की प्रोसेस होती है जो ग्रेन्स के अंदर होती है। प्यूपेशन पीरियड पाँच से सात दिन का होता है, जिससे फुली ग्रोन एडल्ट बाहर निकलता है। एडल्ट स्मॉल तीन से चार M M long, reddish brown या ब्लैक कलर का होता है। एडल्ट का लाइफ स्पैन छः से आठ मंथ से दो साल तक का होता है। इसकी साल में पाँच से छः जनरेशन्स होती हैं।
सेकंड पेस्ट है red flour beetle. इसका साइंटिफिक नेम है ट्राइबोलियम कैस्टेनियम। ऑर्डर है कॉलियोप्टेरा, फैमिली है टेनेब्रियोनिडी। जब और इसका होस्ट है stored products of various kinds such as flour, maida, सूजी, groundnuts, beans and dry fruits. जब कोई पेस्ट ग्रेन्स पर फीड करता है तो उसमें पाउडर्ड प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। ये उसी पाउडर प्रोडक्ट पर फीड करते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस या कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। इसके लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल कॉपुलेशन के दो से तीन दिन बाद ही एग लेइंग स्टार्ट कर देती है। एक फीमेल अपनी पूरी लाइफ साइकिल में चार सौ से साढ़े पाँच सौ एग्स देती है, जिससे चार से सात दिन में इंक्यूबेट होकर के लार्वा निकलते हैं, जिनकी बॉडी ब्राउनिश वाइट कलर की सेगमेंटेड होती है। इसमें सिक्स लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। लार्वल पीरियड इक्कीस से अट्ठाईस दिन का होता है। इससे अब प्यूपा बनता है, प्यूपेशन की प्रोसेस होती है। प्यूपा वाइट कलर का होता है, जो बाद में येलोइश कलर में कन्वर्ट हो जाता है और इसके डोर्सल सरफेस पर हेयर्स पाए जाते हैं। प्यूपल पीरियड पाँच से दस दिन का होता है, जिससे एडल्ट बाहर निकलता है। एडल्ट रेडिश ब्राउन कलर का होता है और लगभग चार से पाँच एम एम लॉन्ग होता है। एडल्ट का लाइफ स्पैन दो साल का होता है। एक साल में इनकी तीन से चार जनरेशन्स होती हैं। थर्ड पेस्ट है mealworm. इसका साइंटिफिक नेम है टेनेब्रियो मॉलिटर। ऑर्डर है कॉलियोप्टेरा, फैमिली है टेनेब्रियोनिडी, होस्ट है common in store cereals bran. इसके लार्वा स्टोर किए हुए अनाज पर फीड करते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस मीन्स कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। मीन्स लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल स्टोर किए हुए अनाज पर, ग्रेन्स पर वाइट कलर के ओवल शेप एग्स देती है, जिससे इंक्यूबेट होकर के 10 से 12 दिन में लार्वा निकलते हैं। लार्वा येलो कलर के होते हैं और 10 से 28 एम एम लॉन्ग होते हैं। लार्वल पीरियड 3 से 4 मंथ का होता है। अब इसमें प्यूपेशन की प्रोसेस होती है, लेकिन इसमें ककून का फॉर्मेशन नहीं होता है। प्यूपल पीरियड 12 से 20 दिन का होता है, जिससे फुली ग्रोन एडल्ट डेवलप होता है। एडल्ट ब्लैक कलर का 15 एम एम लॉन्ग होता है। फोर्थ पेस्ट है khapra beetle. इसका साइंटिफिक नेम है ट्रोगोडर्मा ग्रेनेरियम। ऑर्डर है कॉलियोप्टेरा, फैमिली है डर्मेस्टिडी, होस्ट है common in stored wheat, rice, jowar, maize and bajra. इसके लार्वा ग्रेन्स की बाहरी लेयर से स्टार्ट होकर इंटरनल एम्ब्रियो पर फीड करते हैं, जिससे ग्रेन्स बेकार हो जाते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस मीन्स कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। लाइफ साइकिल में 4 स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल कॉपुलेशन के 5 से 6 दिन बाद एग लेइंग स्टार्ट कर देती है। एग्स वाइट कलर के ओवल शेप के होते हैं। एक फीमेल अपनी लाइफ साइकिल में पूरे लाइफ स्पैन में 125 से 150 एग्स देती है, जिससे 4 से 10 दिन में इंक्यूबेट होकर के लार्वा निकलते हैं। इसमें 4 लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। लार्वल पीरियड 24 से 50 दिन का होता है। लार्वा येलोइश वाइट कलर के होते हैं, लेकिन बाद में ब्राउन कलर के हो जाते हैं और बॉडी पर रेडिश ब्राउन कलर के हेयर्स पाए जाते हैं। फुली ग्रोन ग्रब, इसके लार्वा को कहते हैं ग्रब, 5 एम एम लॉन्ग होता है। अब ग्रेन्स में प्यूपेशन की प्रोसेस होती है। प्यूपल पीरियड 4 से 6 दिन का होता है। प्यूपा डार्क ब्राउन कलर का होता है और इस पर रेडिश ब्राउन हेयर्स पाए जाते हैं, जिससे एडल्ट बाहर निकलता है। एडल्ट 2 से 3 एम एम लॉन्ग होता है, ब्राउनिश ब्लैक बॉडी होती है। एडल्ट केवल 10 से तीस, 30 दिन तक ही सरवाइव कर सकता है और एडल्ट इसमें फ्लाई नहीं कर सकता।
फिफ्थ पेस्ट है grain moth. इसका साइंटिफिक नेम है सीटोट्रोगा सीरियलेला। ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा, फैमिली है गैलेचडी, होस्ट है serious pest of wheat, millets like maize and sorghum. इसमें कैटरपिलर अनाज के दानों को बोर कर देते हैं और उसमें होल्स बना देते हैं जो उनके एक्सक्रीटर से भरे हुए होते हैं और इसमें जाल जैसा बन जाता है। इसमें होलोमेटाबोलस यानी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल स्टोर हाउस के क्रैक्स और ज़मीन के होल्स में रेड कलर के ओवल शेप एग्स देती है जो 0.5 mm लॉन्ग होते हैं, जिससे हैच होकर के चार से आठ दिन में लार्वा निकलते हैं। लार्वल पीरियड दो से तीन वीक्स का होता है। Fully grown larva 0.5 mm long होता है, जिसमें फोर पेयर्स प्रोलेग्स होते हैं। इसमें फाइव लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। अब इसमें प्यूपा बनता है। प्यूपेशन पीरियड वन वीक का होता है। प्यूपा ब्राउन कलर का होता है, जिससे एडल्ट मॉथ बाहर निकलता है। एडल्ट येलोइश ब्राउन कलर का होता है, जिसका हेड स्मॉल ब्लैक कलर का होता है। फिलीफॉर्म एंटीनी होती है, विंग्स नैरो होते हैं, जिस पर फ्रिंज्ड हेयर्स मीन्स चिरे हुए हेयर्स पाए जाते हैं। सिक्स पेस्ट है fig almond moth. इसका साइंटिफिक नेम है कद्रा कॉटेला। ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा, फैमिली है फाइसीटिडी, होस्ट है कॉमन इन फ्लोर मिल्स। इसके कैटरपिलर फूड स्टफ पर, अनाज के दानों पर और आटा पर फीड करते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस यानी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल कॉपुलेशन के बाद स्मॉल वाइट कलर के oval shape eggs food stuff में या स्टोर हाउस के क्रैक्स में देती है, जिससे चार से छः दिन बाद हैच होकर के लार्वा निकलते हैं। लार्वा पिंकिश वाइट कलर के तीन से बारह एम एम लॉन्ग होते हैं। लार्वल पीरियड पच्चीस से पचास दिन का होता है। अब इसमें प्यूपा बनता है, ककून का फॉर्मेशन होता है। प्यूपल पीरियड आठ से चौदह दिन का होता है, जिससे फुली ग्रोन एडल्ट बाहर निकलता है। एडल्ट का लाइफ स्पैन सात से आठ दिन का होता है। ये केवल ब्रीडिंग के लिए ही सरवाइव करते हैं। सेवन पेस्ट है lesser grain borer. इसका साइंटिफिक नेम है राइजोपर्था डोमिनिका। ऑर्डर है कोलियोप्टेरा, फैमिली है बॉस्ट्रिचिडी, होस्ट है वीट, राइस, मैज, ज्वार, बार्ली एंड ड्राइड फ्रूट्स। इसमें एडल्ट बीटल और लार्वा दोनों ही डैमेज करते हैं। इसमें ग्रब्स गेन ग्रेन्स के स्टार्ची पार्ट को खाते हैं, लेकिन बीटल्स यानी एडल्ट पूरा ग्रेन ही डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस यानी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। मीन्स लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल बीटल एडल्ट में कन्वर्ट होने के चार से पाँच दिन बाद ही एग लेइंग स्टार्ट कर देती है, जिससे पाँच से छः दिन में इंक्यूबेट होकर के, हैच होकर के लार्वा यानी ग्रब निकलते हैं। ये वाइट कलर के होते हैं। इसमें फाइव लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। लार्वा दो से तीन एम एम लॉन्ग होता है और बॉडी हेयर से कवर्ड होती है। लार्वल पीरियड फोर्टी डेज का होता है। अब इसमें प्यूपेशन की प्रोसेस होती है। ये ग्रेन्स के अंदर भी होती है और ग्रेन्स के बाहर भी होती है। प्यूपा डर्टी वाइट कलर का होता है। प्यूपल पीरियड सेवन डेज का होता है, जिससे फुली ग्रोन एडल्ट निकलता है। एडल्ट स्मॉल डार्क ब्राउन और तीन से चार एम एम लॉन्ग होता है। एक साल में इनकी पाँच से सात जनरेशन्स होती है।
एट्थ पेस्ट है pulse beetle. इसका साइंटिफिक नेम है कैलोसोब्रुकस काइनेंसिस। ऑर्डर है कोलियोप्टेरा और इसकी फैमिली है ब्रूचिडी। होस्ट है अरहर, मूंग, उड़द, pea, cowpea, soybean and beans. इसमें एडल्ट बीटल्स और लार्वा दोनों ही डैमेज करते हैं और डैमेज ग्रेन्स यूजलेस हो जाते हैं, जिन्हें ना तो खाने के पर्पज़ से यूज़ किया जा सकता है और ना ही फसल उगाने के लिए बोने के पर्पज़ से। इसमें होलोमेटाबोलस यानी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। मीन्स लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल कॉपुलेशन के बाद एग लेइंग स्टार्ट कर देती है। ये एग्स ग्रेन्स पर चिपक जाते हैं। एक फीमेल अपनी लाइफ साइकिल में साठ से नब्बे एग्स देती है, जो चार से पाँच दिन में हैच होते हैं और इनसे लार्वा ग्रब्स निकलते हैं। Fully grown grub five M M long होता है। इसके थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं। ये वाइट कलर के होते हैं। हेड ब्राउन कलर का होता है। इसमें फोर लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं और लार्वल पीरियड दो से तीन वीक्स का होता है। अब प्यूपा बनता है। प्यूपेशन की प्रोसेस ग्रेन्स के अंदर होती है। प्यूपा ब्राउन कलर का होता है। प्यूपल पीरियड फोर डेज का होता है, जिससे एडल्ट निकलता है। एडल्ट स्मॉल चॉकलेट कलर का होता है और three point two M M long होता है। फीमेल में सीरेट एंटीनी पाई जाती है और मेल में इसमें पेक्टिनेट एंटीनी होती है। एडल्ट का लाइफ स्पैन टू वीक्स का होता है। एक ईयर में इनकी सात से आठ जनरेशन्स होती हैं। Control. Disposal of infested material is the best way to eliminate the problem. After treatment, good sanitation and proper storage are key to preventing further problems. Godowns should be cleaned well and whitewashed.
Moisture proof godowns should always be preferred. All cracks, holes present in floor, wall of store should be filled with cement. Only one kind of grain should be stored in a store. Use of fumigants like chloropicrin, methyl bromide, phosphine. Thank you. That's all.